दूसरे वन डे में गेंद बाजो को धूल चटाने वाले इसान किशन बहुत दुखी हो गए हैं कि उन्हें T20 में खेलने का मौका नहीं मिला उनका गुस्सा साफ जलक जलक रहा है बने रहें देखते हैं पूरा मामला क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा हाँ दोस्तों इसान किशन सकेंड ओडियाई साउथ अफरिका के अगेंस्ट में धुए धार बल्ले भाजी किया फिर भी उन्हें T20 वर्ल्ड कप में जगह नहीं मिल सकी साउथ अफरिका के खिलाफ 93 रन की पारी और उसमें साथ छक्के मार के गेंद बाजो को स्ट हिखाने कर दो इसान किशन ने कहा छक्के मारना मैं भी जानता हूं इसान किशन का यह बयान दिखाता है कि वो अंदर से बहुत आहत हैं बहुत कुछ कहना चाहते हैं खुल कर शान किशन कहते हैं कोच और बोर्ड को मेरे अंदर चरूर कुछ कमिया दिखी होगी जिनके कारण में T20 कब में चेहनित न हो सका हाला कि इसान किशन यह भी कहते हैं कि सूर्य कुमार और केल राहूल इस समय बहुत अच्छे फॉर्म में उन्दा प्रदर्सन कर रहे हैं मैं अपनी पारी का इंतिजार करूँगा हाला कि इसमें भी बाते हो सकती है कि इसान किशन और रिशाप पंत में कौन बेहतर फॉर्म में चल रहे हैं निरास होने की बज़ा इसान किसान इसी तरह बल्ले बाजिक करते रहेंगे तो वन डे टीट वर्ल्ड कप में इंको इंडिया टी में मौका जरूर मिल सकता है यह आगे उभरते हुए खिलाड़ी हैं तेसके क्या आपको लगता है कि इसान खिशन को टीम इंडिया टी 20 वर्ल्ड कम में मौका मिलने चाहिए कॉमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को सेर कीजिए कि जिससे की जारकंट किसान को आगे मौका मिले वीडियो यहां तक देखने के लिए